हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस video का टाइटल पढ़ के आप यहाँ पर समझ ही गए होंगे कि आखिर हम किस पर बात करने वाले हैं। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि आखिर Mutual fund mein कौन से लोग पैसा निवेश करते हैं। तो चलिए जान लेते हैं Mutual fund एक्चुअली में काम किस तरीके से करता है, Mutual fund mein पैसे को कौन निवेश करता है और कौन निवेश नहीं करता है। क्योंकि Mutual fund mein जब भी आप पैसे को निवेश करते हैं तो उसकी कुछ फंड मैनेजर होता है, जो Mutual fund मैनेजर होता है वो यहाँ पर अपनी कमीशन काट लेता है। पर काफ़ी बैंक मैनेजर हैं जो कि अगर आप बैंक से कराते हैं तो आपको नहीं बताते हैं, ठीक है। इसी के साथ में अगर आप ऑनलाइन भी करते हैं तब भी अगर आपको इस चीज़ के बारे में पता नहीं होता है तो मैं आपको बता रहा हूँ, जो भी Mutual fund है, ठीक है, कोई सा भी Mutual fund हम यहाँ पर ले लेते हैं, अगर आप उसमें पैसे को निवेश करते हैं तो जो Mutual fund मैनेजर होगा, जो उस फंड को, जो भी उस Mutual fund को मैनेज करता होगा, उससे हम फंड मैनेजर बोलते हैं, ठीक है। और जब भी आप उसमें पैसे को निवेश करेंगे तो वो Mutual fund मैनेजर है वो आपसे वहाँ पर अपनी कमीशन ले लेगा। अब Mutual fund जो पैसा आपका लगा उसमें आपने Mutual fund में डाला है, ठीक है, अब वो फंड मैनेजर क्या करेगा, वो अलग-अलग कंपनियों के शेयर खरीदेगा, ठीक है। अब आप कहेंगे कि हम क्या किसी दूसरी कंपनी के शेयर नहीं खरीद सकते हैं? बिल्कुल आप खरीद सकते हैं। और ऐसे में अगर आपको सही जानकारी है, अगर आप किसी भी कंपनी के शेयर खरीदते हैं और ऐसे में अगर आपको लग रहा है कि वो कंपनी के शेयर की जो वैल्यू है वो गिरने वाली है, यानी कि लॉस होने वाला है, तो आप वहाँ पर निकाल भी सकते हैं, ठीक है। अब ऐसे में बात आ जाती है कि आखिर हम अपने पैसे से ही किसी भी कंपनी के शेयर खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं, पर आखिर हम Mutual fund में क्यों निवेश करें, ठीक है। तो जो फंड मैनेजर होता है उससे भी इस बात के बारे में पूरी जानकारी होती है कि आखिर कौन सी कंपनी के जो शेयर हैं किस समय यहाँ पर कितने ज़्यादा ग्रोथ कर सकते हैं, ठीक है। तो उसी हिसाब से वो फंड मैनेजर पैसे को निवेश करता है, ठीक है। इसी के साथ में फंड मैनेजर एक कंपनी में पैसे को निवेश नहीं करता है, वो कम से कम अगर आप उसमें एक लाख रुपए ऐड करते हैं तो वो कम से कम दस कंपनियों में उन पैसों को लगाएगा, ठीक है, दस दस हज़ार। और ऐसे में उसमें तीन कंपनी लॉस में चले जाती हैं तो कंपनी बची सात, तो सात कंपनी में से अगर तीन कंपनी उसमें से लॉस को रिपेयर करेंगी, बची कंपनी चार, तो चार कंपनियों का आपका प्रॉफिट हो जाएगा, ठीक है। तो म्यूचुअल जो फंड मैनेजर होता है उस चीज़, उसे इस चीज़ के बारे में पूरी जानकारी होती है। अब आप कहाँ एक कंपनी को ही देखेंगे, ठीक है, कि आखिर उसके कब यहाँ पर जो शेयर की वैल्यू है वो बढ़ रही है और कब घट रही है, ठीक है। तो आपको ये सारी चीज़ों के ऊपर नज़र रखनी पड़ेगी। और जो Mutual fund मैनेजर होता है उसे इस चीज़ के बारे में वो सिर्फ उसका इतना ही काम होता है, उस पैसे को मैनेज करना, ठीक है। तो वो इस चीज़ के बारे में पूरी तरीके से जानकारी रखते हैं और इसी वजह से हम Mutual fund में पैसे को निवेश करते हैं। क्योंकि हम जब भी Mutual fund में पैसे को निवेश कर देते हैं तो कहने का मतलब है कि जो हमारी हेडिंग है वो यहाँ से हट जाती है, कि हमें ज़्यादा चिंता करने की वहाँ पर ज़रूरत नहीं रहती है। कि जो Mutual fund है जब हमने उससे यहाँ पर पैसे दिए हैं तो वो खुद ही हमारे पैसों को निवेश करेगा अच्छी जगह और वो अच्छा प्रॉफिट करके हमें और वो हमें अच्छा प्रॉफिट करके वहाँ पर दिखाएगा, ठीक है। तो mutual fund का यही एक काम होता है और हम और हम लोग तभी mutual fund में यहाँ पर पैसे को निवेश करना अच्छा सेफ समझते हैं, ठीक है। और क्योंकि अगर हम किसी भी company में पैसे को निवेश करेंगे, किसी भी company के शेयर खरीदेंगे, तो उसके वैल्यू कभी भी गिर सकती है और उसके बारे में हमें अंदाज़ा नहीं होता है। तो उसमें जो पैसे के डूबने के चांसेस हैं वो ज़्यादा होते हैं, mutual fund में ना के बराबर होते हैं। तो हमें ज़्यादातर सेफ लगता है mutual fund, क्योंकि हमें इतनी जानकारी नहीं होती है शेयर बाज़ार की या मार्केटिंग की, ठीक है। तो ऐसे में हम mutual fund को ही सिलेक्ट करते हैं। तो mutual fund सबसे अच्छा है। अब ऐसे में बात कर लेते हैं, काफ़ी mutual fund हैं कि अड़तालीस परसेंट पचास परसेंट तक का साल में रिटर्न दे रहे हैं, ठीक है। मैंने आपको पिछली videos में बताया भी था कि जैसे कि मैंने साढ़े तीन लाख रुपए यहाँ पर निवेश किए थे, ग्यारह मंथ में मुझे डेढ़ लाख रुपए का यहाँ पर प्रॉफिट हुआ था, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं डेढ़ लाख रुपए का यहाँ पर मुझे प्रॉफिट हुआ था तो मुझे कितना यहाँ पर पड़ गया, ठीक है। तो ये mutual fund के ऊपर निर्भर करता है कि आखिर आप कौन से mutual fund में पैसे को निवेश कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि जो सबसे अच्छा है अभी जो ग्रोथ में चल रहा है वो चल रहा है SBI control regular plan growth, ठीक है। तो उसमें मुझे यहाँ पर जो अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला है और आप चाहें तो कर सकते हैं। इससे रिलेटेड मैंने पहले video बना भी दी है, वो video आपको स्क्रीन पर लास्ट में शो हो जाएगी, उस video को देख सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ video आपको अच्छी लगी, video को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट videos में।